So hello guys Mjhacks YouTube channel में आपका स्वागत है। तो आज हम देखने वाले हैं कि Profile T patti kaise install करते हैं। तो सबसे पहले हमको चाहिए एस्ट्रल का बॉन्ड टाइट, जो कि फास्ट एंड क्लियर होता है। आप एस्ट्रल का बॉन्ड टाइट यूज़ कर सकते हो या फिर आप एरालाइट यूज़ कर सकते हो, पर ध्यान रखिए आप फास्ट वाला लेना। तो इसमें दो बॉटल आती है, तो ये दोनों को आपको सेम सेम क्वांटिटी में मिक्स कर लेना है। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हो, हमारा मिस्त्री इसको मिक्स कर रहा है। तो ये है एस्ट्रल का bond tight fast and clear वाला। इसमें दो फार्मूला होता है, एक ए फार्मूला होता है और एक बी। ये ए और बी को आपको मिक्स कर देना है सेम क्वांटिटी में। इसका एमआरपी कुछ हज़ार रुपये है और ये आपको हार्डवेयर में आराम से नौ सौ रुपये तक मिल जाएगा। तो इसको आपको इसी तरह मिक्स कर लेना है। अलग अलग सिटी में आपको इसका अलग अलग थोड़ा बहुत दस बीस तीस रुपये का फ़र्क पड़ेगा प्राइस में, बाकी प्राइस सेम ही रहेगा। तो इसको अच्छी तरह से आपको मिक्स कर लेना है और ध्यान रखिए मिलाने के बाद इसको आपको तुरंत T patti पे लगाना है। इसको ऐसा दो मिनट पाँच मिनट ऐसा छोड़ना नहीं है, क्योंकि ये बहुत तुरंत सूख जाता है और सूख के एकदम पत्थर जैसा हो जाता है। इसलिए आपको इसको तुरंत लगाने के बाद, मिलाने के बाद तुरंत आपको इसको T patti पे लगा देना है। तो आपको T patti पे ऐसे अच्छे क्वांटिटी पे इसको आराम से आगे से पीछे से जितने भी साइड में है आपको इसको ऐसा फैला देना है T patti के ऊपर। तो अभी हमारा इसको T patti पे अभी लगा के होने वाला है। तो जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हो, पूरी तरह इसको हमने T patti पे फैला दिया है। और अभी हम इसको अच्छी तरह से जो भी आप जिस प्लाई पे या फिर टीवी यूनिट हो, जिस भी चीज़ पे इसको लगाना चाहते हैं आप इसको लगा सकते हो। आपको प्लाई पे एक झरी मार के लेनी है, जैसे आप वीडियो में देख सकते हो हमने ऐसे लाइन लाइन की झरी मार के रखी है। मशीन से आपको एक झरी मार के लेनी है और इसके बाद ऐसे ही वही झरी में आपको इसी तरह आपको बस एक बार लेवल में देख के इसको प्रेस कर देना है और गीले फड़के से आपको पोंछ देना है, क्योंकि इसके ऊपर का जो भी रहता है वो बाद में सूखने के बाद बहुत कठिनाई से निकलता है, जल्दी निकलता नहीं है। इसलिए आपको गीले फड़के से इसको पोंछ देना है और सिर्फ एक मिनट या दो मिनट आपको इसको पकड़ के रखना है, दबा के रखना है। ये एक या दो मिनट में ये अच्छी तरह से सूख जाएगा। तो अभी देख रहे हो हमारे मिस्त्री ने इसको इसके ऊपर एक छोटा प्लाई रख के दबा दिया है। तो अभी ऐसा ही दबा के रखना है आपको एक मिनट में और आपकी T patti अच्छे से चिपक जाएगी। Thanks for watching the video, hope you enjoy it.